एलो गईस मेरा नाम है जोती और आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है तो गईस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत जानी-मानी कंपनी जस्ट डायल के बाढ़े में आप लोगों ने कभी ना कभी इसका यूज किया ही होगा कोई ना कोई काम से सो हम लोग क्या इस कंपनी का थोड़ा बहुत प्रोफाइल डीटिल्स की बात कर लेंगे दैन इसका फंडमेंटली कितना स्ट्रॉंग है अभी बाइंग ऑपर्चुनिटी है या नहीं बात कर अब इसका चार्ट अनलिसिस करके भी देखेंगे कि पास्ट में जब से लिश्टेड हुआ है तब से लेके अभी तक का इसका कैसा पॉफोर्मेंस रहा है उसके बेस पे हम डिसाइड करेंगे कि आगे हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए कि थोड़ा बहुत वेट करना कोई भी वीडियो के बेस पर ना करें अपने कोई इन्वेस्टमंट से पहले अपने फायनश्यल औरवाइजर के एक बर पूछ ले कोई हैं इसर नहीं बेस नहीं हूं जो जस्ट डायल पर लिस्टेड होते हैं तो इनको kya फान ले में इस हो जाता या जरना इस चसट डायल कंपपनी में और नसे कॉंटक करना भीजे बिज़ी हो जाता है जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा जो जितने लोगों ने शा-जा कि उ Scott dostiin के beaten में वीडियो में आठ अगस्त को रेकॉर्ड किया था उस टाइम पर देख सकते हो जश्टायल एक ओवर वेल्यूड मिंस कंपनी है और यहां पर मिंस एक अच्छी ओपर्चुनिटी दिख रही है बाइंग के लिए बाकी हम लोग एक बार चार्ट एनलिसिस करके भी देख ले एक बार तो गाइस देख सकते हो जश्टायल ने लास्ट फार्च साल में कोई भी डिविडंड भी नहीं दिया है कंपनी ने कंपनी का प्राइज अर्णिंग रेशियो देख सकते हो यहां पर पी रेशियो 29.13 है कंपनी का पी बी रेशियो देख सकते हो 2.63 तो जैसे कि खरीद लिया था बहुत पहले ही तो हम एक तरिके से कंपनी लॉंग टर्म के लिए अच्छी है मान सकते हैं बाकी कंपनी में शेयर होल्डिंग पैटर्न देख सकते हो आप लो टोटल प्रोमोटर होल्डिंग 74.18 परसेंट है बाकी म्यूचियल फंड एन फॉरें का भी ट्रेश्ट है इस कंपनी के यह मान सकते हो आप लो काईस अगर कोई एक लाख रुपे इस पर जश्टायल में एक साल के लिए इन्वेस्ट करता है तो उसका एक लाख बढ़के एक लाख असी हजार रुपे बन जाएगा यह होती है कंपाउंडिंग का पावर सो मिंस अच्छी खासी है अगर पास्ट में किसी ने बहुत जादा पैसे लगाए रखे होते तो आज उसका अच्छे खासा रिटन मिल चुका होता गाईस यहां पर मैंने वन डे का टाइम फ्रेम ले लिया है और आप लोग यहां पर देख सकते हो कि उपर से रिजेक्शन मारके थ म dependence क्यां आप एक त्रेद कर रहा है अभी इसके पास्ट यह आइसे के और ऑप सब्सकुर्ण ब्रम production करेंगा और ह्घी यहां पर यहां पर देख सकते हो मैंने यहां पर उन मंथ का टाइम फ्रेम ले लिया है और यहां पर देख सकते हो आप लोग इसका चार्ट और भी यह क्या ब्रेकाउट जोन पर है यहां पर एक छोटा सा पर एसिस्टेंस देख सकते हो जहां पर सपोर्ट ले सकता है मार्केट बाकी यह तेरा शो का बेकाउट करेगा तो हमको यह पूराना हाई था वहा तक का टार्गेट मिल जाएगा गाईज बाकी अभी हमको तेरा शो के ब्रेकाउट का वेट करना रहेगा और बाड़ा बीस से बाड़ा-teřस का जो है वह support zone है बाकी यहां पर देख सकते हो मैं यहां पर देख सकते हो six month का मैंने time frame ले लिया और यहां पर 1150 बे rejection कडा है और वह reject होके direct उपर के side जा रहा है और rejection इसलिए कडा है क्योंकि वहाँ पर एक resistance था अभी यहाँ पर मैंने 12 मंत का time frame ले लिया है one year का और यहाँ पर देख सकते हो कि जब listing हुई थी उसके बाद यह थोड़ा बहुत उपर के side move दिया दें नीचे तीन सार लगातार गेडा फिर support लिया चोटे चोटे candle में लगातार 6 साल तक trade किया और फिर अचानक से अभी जाके move आई है इस company में अभी जब 1300 का breakout आएगा तो हमको यह resistance जो है यहां तक का target मिलेगा एंड जब यह resistance का breakout आएगा तब हमको new high देखने मिलेगा यह जो spike आई थी तो यह spike तक का move हमें देखने मिल जाएगा जहां पर मार्केट ने हाई लगा के आया था 1400 के breakout पे हमको new high देखने मिलेगा यह जो है यहां पर यह perfect एक breakout या फिर रेसिस्टेंस जोन बोल सकते हो जैसे पहले company जब लिस्ट हुआ था उसके बाद यह तीन साल लगाता रिजिस जोन पे reject होके नीचे आई थी वहीं पर वापस यह पहुंचने की कोशिश कर रही है और अगर वापस से वहां पर सिस्टेन होके breakout नहीं आया तो यह वापस से नीचे आ जाएगी यह हम expect कर सकते हैं यह जो रेसिस्टेंस जोन था पुराना वहीं से वापस से अगर नीचे आ जाएगी तो हम वापस से कुछ सालों के लिए मतला कुछ महीनों या सालों के लिए फर्स सकते हैं तो हम breakout का वेट करेंगे ठीक है गाइस तो चलो गाइस टाटा